येलो इस्ट और साउट चाइना सी में चीन की खोशिश दावा दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ मचली फार्म शुरू साल में 3700 टन मचली उत्पादन खरेगा चीन साउट चाइना सी में अवायद फिजिंग पर चीन को घेर चुका एक वाड राजीव सर दुनिया भर में इतने सारे लोग जो फिश पर डिपेंडेंट हैं प्रोटीन की हैसियत से और ये भी कि बहुत सारी कंट्रीज की एकॉनमी इजी पर सब पर चलती है चीन तो उस पर कुंडली मार कर बैठा हो ते तैरता हुआ जो फार्म बना लिया है इसे सब हो जाएगा देखे विश के ओशिन बहुत बड़े हैं एक जहाद से ऐसा नहीं है कि बाकी देशों में मचली नहीं रहेगी बट ये बात जरूर है कि जो फिशिंग नेशन्स हैं जो जिनकी एकॉनमी उस पर डिपेंड करती है जिनके लिए स्टेपल डायट वो है उन पर प्रभाव जरूर पड़ेगा क्योंकि जब चाइना फ्लड करेगा पूरे विश्व में चीप और सस्ते समान खादेप्रदार फिश के तो अबिसली लोकल एकॉनमी लेकिन सार वो फिश अपने आप में कौन सा वाइरस लेके आ रही है ये कौन देखेगा अड़ी सुमवार से शुक्रवार शाम छे बजे सिर्फ टीवी नाइन भारतवर्श पार